एक बड़ा rescue operation SDRF की टीम के द्वारा किया गया है यह राजदानी का वीक्याई इलाका है और ध्वजनगर कॉलोनी है यहां पर जो civil defense की टीम है वो मेरे साथ मौझूद है किस तरीके से आपने यह rescue operation किया कितने बज़े आप लोग यहां पहुंचे लिए सर सुबह 6 बज़े आ किया है तीन गंटे हमें सर्च करके फिर बोडिया क्लेक्ट किया तीन गंटे आपने सर्च किया क्या परेशानी हाई को कि बड़ी मातरा में मलवा भी था अंदर सर मलवा भी था उपर से च्छत की जो पटियां थी वो आदी जूल रही थी आदि एस लट की थी घैस का रिसा को अंजाम दिया देखिए अगर आप पीछे की तरफ से देखेंगे तो ऐसा आपको लगागा कि बहुत ज़्यादा तेज फ्लड आया है सारे संस जो भी गेट वगएरा दिवार वड़ा सब तूट गई थी और अचानक से एक मिनिट दो मिनिट में बहुत ज़्यादा पानी गया तो उनको बचने का चांस मिला ही नहीं और वो इसलिए डूगे रैस्क्यू करने में परेशान इसलिए थी कि यहां पर पट्यां टूट रही है दिवारे टूट रही है और उसके नीचे अगर कोई रैस्क्यूर जाएगा तो उपर से गिर जाएंगी तो हमारे साथ भी देखिए अचानक से जब कोई इस तरह की फिलर आता है तो उनको निकलने के लिए भी दो फिट की गैलरी से और उसमें तीन फैमिली रहती है तो कितने लोग निकलेंगे तो वो नीचे रह गया इसलिए तो तो टोटल कितने लोग थे अंदर अब हमने तीन बोड़ी को रिक अंदर जो है सिलेंडर भी निकाले आपने हमने देखे तीन एलपीजी सिलेंडर निकाले वो लगाता रिसा हो रहा था रिसा होने के करण एलपीजी गैस स्टोरेज होगी माँ पर और थोड़े बेफर्स से नजर आ रहे थे हमको जो हम टॉर्च कर नहीं कर पाए इसलिए प परिशानी आई इस ऑपरेशन जो की रैस्की ऑपरेशन उन्होंने किया इसके दोरान जो परिशानी आई उसको बताया कि किस तरीके से एलपीजी गैस जो है लिकेज थी वहाँ पर और उसके साथ साथ में टॉड्स नहीं जला सकते थे अंदर काफी अंधेरा था तो इस कुरूँ